बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं cook with shagufta. आज मैं बहुत ही मज़े के Potato lollipop बना रही हूँ, जो कि बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी। बच्चों को आप टिफ़िन बॉक्स में बना कर दीजिएगा। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं और वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फुल देखिएगा। Potato lollipop बनाने के लिए मैंने लिए हैं तीन अदद आलू। आलू को मैंने अच्छी तरह से बॉईल करके मैश कर लिया है। अब आलू में मैं शामिल कर रही हूँ एक अदद प्याज, जो कि बारीक चॉप कटिंग किया हुआ है। एक अदद गाजर डाल रही हूँ, कद्दूकश की हुई है गाजर को। और साथ ही इसमें एक अदद शिमला मिर्च डाल रही हूँ। शिमला मिर्च को जुलिन कटिंग किया हुआ है। हाफ कप बॉयल चिकन डाल रही हूँ। चिकन को मैंने रेशा रेशा किया हुआ है। वन टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्च डाल रही हूँ। वन टीस्पून नमक का शामिल कर दिया है। हाफ टी स्पून पिसा हुआ गरम मसाला डाल रही हूँ। वन टीस्पून पिसा हुआ धनिया डाल रही हूँ। सारे मसाले आलू में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और ये देखिए, मैंने सारे मसाले आलू में अच्छी तरह से मिक्स कर दिए हैं। हाथों पर अच्छी तरह से ऑयल लगाएंगे। Lollipop बनाने के लिए मैंने स्टफिंग ली है आलूओं की हाथों में, और पहले मैंने इसके कबाब की शक्ल दी है और एक आइसक्रीम स्टिक ली है, उसके ऊपर हम लगाकर अच्छी तरह से lollipop की शक्ल दे देंगे। और आप देख सकते हैं कि ये मैं किस तरह बना रही हूँ। इसी तरह मैं सारे बना कर रख लूँगी। और ये देखिए, मैंने सारे बना लिए हैं। अलग से एक प्लेट में मैंने दो टेबल स्पून मैदा लिया है। मैदे में थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। ख्याल रखिएगा कि लम्स ना बने। थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करके हम गाढ़ी सी पेस्ट बना लेंगे। और ये देखिए, मैंने गाढ़ी सी पेस्ट बना ली है। दूसरी तरफ एक प्लेट में मैंने क्रश की हुई मैगी रखी है। सबसे पहले हम lollipop को मैदे की पेस्ट में डिप करेंगे। उसके बाद हम इसको मैगी वाली प्लेट में रखेंगे और मैगी को अच्छी तरह से पूरी lollipop के ऊपर लगा देंगे। हाथों की मदद से अच्छी तरह से सेट करेंगे दबा दबा कर। मैगी लगाने के बाद हम ब्रेड क्रम्स लगाएंगे। ये एक तरीका था जो मैंने आपको बता दिया। अब ये दूसरा तरीका है। सबसे पहले हम lollipop को मैदे की पेस्ट लगाएंगे। उसके बाद मैंने आलू के छोटे छोटे से क्यूब्स कटिंग किए हुए हैं, वो इसके ऊपर अच्छी तरह से सेटिंग करके लगा लगा देंगे। और आप देख सकते हैं कि ये मैं किस तरह लगा रही हूँ, आप भी इसी तरीके से लगाइएगा। बच्चों को जिस तरीके से भी आप बना कर देना चाहेंगे तो वो बहुत मज़े से खाएंगे। मैं आपको तीन तरीक़ों से ये बनाना सिखा रही हूँ।
ये देखिए, आलू भी मैंने बहुत अच्छी तरह से लगा दिए हैं। आलू के बाद दोबारा से हम ब्रेड क्रम्स लगाएंगे और आलू के ऊपर से हल्के हल्के से ब्रेड क्रम्स हम हटा देंगे ताकि जब भी हम इन्हें फ्राई करें तो ये अच्छी सी फिनिशिंग आए। अब मैं ये तीसरे तरीके से बना रही हूँ। ये सिंपल मैदे में डिप किया है lollipop को और उसके बाद हम ब्रेड क्रम्स लगा देंगे। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। फ्राई होने के लिए मैंने ऑयल को पहले ही गर्म होने के लिए रखा हुआ था। जैसे ही मैंने डाला है, मैंने चम्मच नहीं चलाया, बल्कि पहले हल्का सा नीचे से पकने दिया है और ऑयल हल्का हल्का चमचे की मदद से मैं ऊपर डाल रही हूँ ताकि ऊपर से भी अच्छी तरह से ये फ्राई हो जाए। कुछ सेकंड में ये बहुत ही प्यारे गोल्डन से कलर के हो जाएंगे। तकरीबन दो मिनट लगे थे और ये बहुत ही मज़े के lollipop तैयार हो जाएंगे। अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा भी अच्छी लग रही है तो एक प्यारा सा मेरी रेसिपी को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। ये आपकी तरफ से एक छोटा सा प्यार भरा इनाम होता है जो कि बिल्कुल फ्री है। जिसके ऊपर मैंने आलू लगाए थे वो बहुत अच्छी तरह से जल्दी से फ्राई हो चुकी है lollipop. और मैगी वाली में थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि मैगी क्रिस्पी होने में थोड़ी सी टाइम लगती है मैगी को। और ये देखें, ये भी फ्राई हो चुका है। आप अपने घर में एक बार तो इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर रेसिपी पसंद आए तो मेरी रेसिपी को ज़रूर लाइक करते हुए जाइएगा और मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल आइकन को तो ज़रूर क्लिक किया करें। बेल आइकन को क्लिक करने से आपको मेरी हर रेसिपी सबसे पहले देखने को मिलेगी और वीडियो को आगे शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। मिलती हूँ नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।